नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम पढ़ेंगे animal husbandary के 100 प्रश्न जो कि आपके हरियाणा पुलिस एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। यदि आप ये सारे के सारे प्रश्न है, क्वेश्चन है, ये देख लेते हैं तो आपका एक भी क्वेश्चन है वो आपके एग्जाम में नहीं छूटेगा। तो आपको पता होगा 5 से 7 नंबर की animal husbandary है जो हरियाणा पुलिस के एग्जाम में आने वाली है। तो आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें और अपने 5 से 7 नंबर है वो पक्के ज़रूर करें। दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट करूँगा इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें और अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। जो साथी इस चैनल पर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करें। दोस्तों इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज की वीडियो। दोस्तों जो आज का पहला क्वेश्चन रहेगा वो क्या है, रानीखेत रोग किस विषाणु द्वारा फैलता है? तो रानीखेत रोग है वो किससे फैलता है? पैरामिक्सो वायरस के द्वारा। नेक्स्ट है, लाल अतिसार रोग है वो किसके द्वारा फैलता है? तो वो फैलता है प्रोटोजोआ से। अगला क्वेश्चन है, अल्पाइन प्रजाति है किसकी है? तो अल्पाइन प्रजाति है वो है बकरी की। दोस्तों आपके एग्जाम में अभी है थोड़े एडवांस लेवल के क्वेश्चन पूछे जाएंगे, इसलिए जो है हार्ड लेवल के क्वेश्चन भी इसमें इंक्लूड किए गए हैं। अगला क्वेश्चन है, कैनिंग के पिता कहे जाते हैं, तो एन एपर्ट्स है जिनको कैनिंग के पिता कहते हैं। अगला क्वेश्चन रहेगा, सब्जी की प्रति व्यक्ति आवश्यकता होती है, सब्जी की प्रति व्यक्ति आवश्यकता कितनी होती है? तो वो होती है 300 ग्राम। अगला क्वेश्चन रहेगा, अरहर की फसल में दाना तथा बासा का अनुपात कितना होता है? तो अरहर की फसल है इसमें अनुपात कितना रहता है? एक अनुपात छः से आठ तक। दुग्ध संरचना में कौन सा तत्व सबसे अधिक प्रतिशत होता है? तो दूध दूध की जो संरचना होती है इसमें इसमें सीधा ये पूछा दूध में सबसे अधिक तत्व कौन सा होता है, तो वो होता है वाटर, यानी कि पानी है वो सबसे ज़्यादा होता है। अगला क्वेश्चन है, प्रशिक्षण एवं संपर्क पद्धति आरंभ की गई थी, तो ये किसने आरंभ की थी? डॉक्टर सॉरी डी बिनौर द्वारा, डी बिनौर के द्वारा। अगला क्वेश्चन है, हरियाणा में कृषि उत्पादन मंडी अधिनियम कब लागू हुआ? तो हरियाणा में जो कृषि उत्पादन मंडी अधिनियम है वो कब लागू हुआ? 1961 में। नेक्स्ट है, मधुमक्खी द्वारा लीची के परागण में लगभग कितने प्रतिशत वृद्धि होती है? तो वो होती है 20 से 25 प्रतिशत। जो लीची में परागण बनते हैं, परागकण बनते हैं, उसमें 20 से 25 प्रतिशत की वृद्धि किससे होती है? मधुमक्खी के द्वारा होती है। अगला क्वेश्चन क्या है, सेब के फल सेट होते समय कम से कम तापक्रम कितना होना चाहिए? तो जो सेब का जो फल है उसको सेट होने के लिए साढ़े चार डिग्री से साढ़े पाँच डिग्री तक का है तापमान होना चाहिए। एक क्वेश्चन और आपको मैं एडवांस लेवल पर बताता हूँ, आपसे एग्जाम में ज़रूर पूछा जाएगा। यदि आपसे ये पूछा जाए सेब और केला है वो सबसे अधिक कहाँ होता है, तो वो होता है फतेहाबाद में। लेकिन दोस्तों आपको बताना चाहूँगा फतेहाबाद में इनका जो है उत्पादन इतना नहीं है, लेकिन इनका जो कोल्ड स्टोर है वो सबसे ज़्यादा फतेहाबाद में है, इस वजह से hssc इनको फतेहाबाद में मानती है, तो ये भी आप याद रखें। नेक्स्ट क्या है, केले में फलियों को भरने के लिए किस हार्मोन का प्रयोग किया जाता है? तो केले की जो फली होती है उसको भरने के लिए जिबरेलिक एसिड होता है, इसका प्रयोग किया जाता है।
हरियाणा में जो है नस्ल है वो किस प्रकार की है? तो वो होती है द्विकाजी नस्ल। और यदि गाय की द्विकाजी नस्ल पूछी जाए तो वो सबसे ज़्यादा कहाँ पे है? वो है रोहतक में। रोहतक में गाय की जो द्विकाजी नस्ल है उससे क्या होता है, दूध भी देती है और बाहर ढोने के काम भी उनको लिया जाता है। नेक्स्ट क्या है, सनई की रेशे वाली फसल कितने सप्ताह में तैयार हो जाती है? तो ये होती है 10 से 12 सप्ताह में। अगला क्वेश्चन है, भारत में बागायती फसल का क्षेत्र कुल फसल का कितने प्रतिशत है? तो वो है 2%। भारत में आम, केला, पपीता एवं नारियल में से किस फल का उत्पादन सबसे अधिक होता है? तो भारत में होता है केले का सबसे अधिक होता है। अगला क्वेश्चन क्या है, लखनऊ 49 प्रजाति को अन्य किस नाम से जाना जाता है? तो लखनऊ 49 प्रजाति इसको किस नाम से जाना जाता है? सरदार के नाम से। पौधों में बीजों का मुड़े हुए अंकुरण देखा जाता है किसके कारण? हाइपोजियल के कारण। अगला क्वेश्चन क्या है, जीवाणुओं का कौन सा समूह फॉस्फेट की घुलनशीलता बढ़ाता है? तो ये बढ़ाता है स्यूडोमोनस। नेक्स्ट है, बुंदेलखंड में गाय की प्रजाति का नाम बताना है, तो वो कौन सी है? कनकत्था गाय। कर्नाटक में पाई जाने वाली गाय की प्रजाति कौन सी है? तो अमृत महल। बुंदेलखंड की कौन सी है? कनकत्था गाय। कर्नाटक में अमृत महल। संकर गाय की प्रजाति कौन सी होती है? अय्यर सायर, याद रखें। नेक्स्ट है, गाय के दूध में पानी की मात्रा कितने प्रतिशत होती है? तो गाय के दूध में जो पानी की मात्रा वो होती है 86%। और भारतीय गाय का औसत दूध औसत दूध है उत्पादन वो प्रतिवर्ष कितने लीटर होता है? तो औसत दूध है 390 लीटर। इसके अलावा आपसे एक क्वेश्चन ये भी पूछा जा सकता है जो कि हमने पिछली वीडियो में भी डिस्कस किया है, गाय का जो है आयु पूछी जा सकती है, उम्र, तो वो कितनी होती है? 16 वर्ष होती है। इसके अलावा यदि उसका गर्भकाल पूछा जाए तो वो तीन सौ सॉरी दो सौ चौरासी दिन होता है गाय का, और 310 दिन होता है भैंस का होता है। तो ये भी आप याद रखें, आपसे पूछे जा सकते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है, अच्छी ऊन वाली भेड़ की प्रजाति कौन सी है? तो लोही नस्ल की भेड़ है वो सबसे अच्छी ऊन वाली मानी जाती है। उड़ीसा में पाई जाने वाली बकरी का नाम क्या है? तो गंजन नाम की बकरी है जो कहाँ पाई जाती है? उड़ीसा में पाई जाती है। नेक्स्ट है, बकरी का दूध कैसा होता है? तो बकरी का दूध होता है वो क्षारीय होता है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, सबसे अधिक दूध देने वाली बकरी कौन सी होती है? तो सबसे अधिक दूध देने वाली बकरी की नस्ल पूछी जा सकती है, तो वो है बीटल। बकरी की खाल के निर्यात से कितनी विदेशी मुद्रा अर्जित होती है? तो 10 लाख रुपए है जो कि बकरी की खाल से के निर्यात से विदेशी मुद्रा है वो अर्जित होती है। अगला क्वेश्चन है, कुल उत्पादन कुल दूध उत्पादन में भेड़ के दूध का कितना प्रतिशत है? तो 4.5% है जो कि भेड़ के दूध का उत्पादन कुल का जो होता है। आंध्र प्रदेश में पाई जाने वाली विभिन्न प्रजाति कौन सी है? तो नल्लोरी है जो कि आंध्र प्रदेश में पाई जाती है। अगला क्वेश्चन है, जम्मू कश्मीर की प्रमुख भेड़ की प्रजाति का नाम बताना है। तो जम्मू कश्मीर में कौन सी भेड़ है प्रमुख? गुरेज नाम की नस्ल है जो कि जम्मू कश्मीर में पाई जाती है।
अगला क्वेश्चन है, गाय को खुरेरा मुख्य रूप से किस लिए किया जाता है? गाय को खुरेरा है वो मुख्य रूप से किस लिए किया जाता है? तो रक्त संचार बढ़ाने के लिए जो है खुरेरा किया जाता है, यानी कि उसके खुर है वो छोटे कर दिए जाते हैं। अगला क्वेश्चन है, भैंस के गर्भकाल की अवधि, देखो हमें हमने अभी डिस्कस किया था, तो एक्चुअल में क्या है 307 दिन है, लेकिन hssc ने इसे कितना माना है 310 दिन है। तो आप आसपास में जो ऑप्शन मिले उसको आप टिक कर सकते हैं। इसके अलावा भैंस के जो बच्चे को बोलते हैं हम कटड़ा हरियाणा में, और जो गाय का बच्चा होता है उसको बछड़ा या बछड़ी, उसको कटड़ा या कटड़ी इस नाम से जाना जाता है। ये भी आप साथ में याद रखें। अगला क्वेश्चन है, बछड़े की पहचान के लिए चिन्हित करने की आयु कितनी होती है? तो एक सप्ताह की आयु है जिससे जो है बछड़े की पहचान की जा सकती है। एक स्वास्थ्य बढ़ते हुए बकरे का बछड़े का भार प्रतिदिन कितना बढ़ता है? तो एक स्वस्थ जो बछड़ा होता है यदि वो बढ़ता हुआ है तो उसका एक दिन का भार है वो 250 ग्राम प्रतिदिन के हिसाब से बढ़ता है। मुर्रा भैंस के पहले ब्यात की आयु कितनी होती है? तो मुर्रा नस्ल की जो भैंस होती है वो सबसे पहले वो सैंतीस महीने में ब्याती है। इसका मतलब क्या है कि वो सैंतीस महीने की उम्र होती है, यानी कि तीन साल और एक महीना लगभग ये हो गया आपका, तीन साल के आसपास होती है तब वो पहला ब्यात होता है उसका। एक पशु के लिए उपयुक्त स्थान है वो कितना होना चाहिए? तो एक दशमलव पच्चीस पच्चीस मीटर है वो एक पशु के लिए उपयुक्त स्थान होना चाहिए। अगला क्वेश्चन है, खुरपक्का या मुंह पक्का रोग से पशु पर क्या प्रभाव पड़ता है? तो उस, उसमें क्या होता है, स्वास्थ्य उसका कमजोर हो जाता है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है, सींग का कैंसर कैसे सींग वाले पशुओं में होता है? तो वो होता है बड़े सींग वाले पशुओं में। शारीरिक तापमान है वो किसका अधिक होता है? तो शारीरिक तापमान मुर्गी का सबसे अधिक होता है। बकरी की नाड़ी की गति पूछी है इसमें, तो वो कितनी होती है? साठ से नब्बे तक होती है। किस बीमारी में पशु के थनों में पंप द्वारा वायु भरने से लाभ पहुंचता है? तो जो दुग्ध ज्वर नाम की एक बीमारी होती है जिसमें पशु के थनों में पंप द्वारा यदि हवा भरते हैं तो उसमें लाभ मिलता है। अगला क्वेश्चन है, दूध का अपेक्षित घनत्व निकालते समय सत्तर डिग्री सेल्सियस वाले जल उष्मक से में ट्यूबर रखी जाती है, तो कितने समय के लिए रखी जाती है? पाँच मिनट के लिए। अगला क्वेश्चन है, ताज़े दूध की अम्लीय अम्लीयता का औसतन मान कितने प्रतिशत होता है? तो ताज़े दूध में यदि अम्ल पूछा जाए तो जीरो दशमलव एक दो से जीरो दशमलव एक छः प्रतिशत जो है जो है अम्लीय औसतन मान होता है। अगला क्वेश्चन है, गाय के ताज़े दूध का पीएच औसत मान कितना होता है? तो छः दशमलव छः से छः दशमलव सात। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। गाय के दूध का पीएच मान है ताज़े दूध का वो छः दशमलव छः से छः दशमलव सात होता है। गाय के दूध में खनिज लवण की प्रतिशत मात्रा पूछी है तो वो होती है जीरो दशमलव सात प्रतिशत। और पानी की अभी हमने हमने अभी अभी हमने पढ़ी थी तो वो होती है एट्टी सिक्स। अगला क्वेश्चन है, घोड़ी के दूध में फुल ठोस पदार्थ पाया जाता है तो वो होता है दस दशमलव नौ छः प्रतिशत। खीस का अपेक्षित घनत्व पूछा गया तो वो कितना होता है? एक दशमलव जीरो दो आठ से एक दशमलव जीरो आठ जीरो।
अगला क्वेश्चन है, दूध का क्वथनांक कितना होता है? तो दूध का क्वथनांक होता है सौ दशमलव एक पाँच डिग्री सेल्सियस। नेक्स्ट है, दूध के घनत्व ज्ञात करने वाली मशीन 1100 आरपीएम पर कितने मिनट चलाई जाती है? तो वो चार मिनट तक चलाई जाती है। आपसे ये पूछा जा सकता है कितने आरपीएम पे चलाई जाती है? 1100 पे। तो दोस्तों आज हमने जो है animal husbandary के 50 क्वेश्चन डिस्कस किए हैं और अगले 50 क्वेश्चन हम आपको अगली वीडियो में देंगे। यदि आपको ये वीडियो अच्छी लगी इसको लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको नेक्स्ट वीडियो चाहिए या नहीं चाहिए। हमने ये 10 मिनट में 50 क्वेश्चन कवर कर लिए हैं और आगे भी हम इतने कम समय में अच्छे अच्छे क्वेश्चन प्रोवाइड करवाएंगे। तो इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।